कैसे आप अच्छे होंगे बढ़िया होंगी और आज मैं आपसे ब्लॉगिंग कर रही हूं कोई रेसिपे शेयर नहीं कर रही हूं लेकिन हाँ कुछ डिफरेंट रेसिपी मैंने ट्राइ किया है आप भी इसे ट्राइ करके देखे और हल्दी भी है हमेशा आप पीते की सबजी जो बनाते हैं और ये देखो गार्डन से ये देखो घड़न से अमने हमारे गार्डन से जो हमीशले साल लास्ट योरी हम थे बीश क्यों से ब्लाख अने आप पायाु करेंग आत्धे मेंगा हल्या को दिखा नहीं करा और ये देखो इसको of jmi सारे मैंने अवेस्ट हिया बहुत लोगों को दिया भी टो 5 मैंने अभी अपने लिए रखा है यह दो-टेJ किसी को तेना नहीं होगा तो मैं खुद यहीदि निकल रहा ना यह सैप निकल जो इसका स्किन के लिए मैडिसीन बनते हैं, अलो पैट में भी और होमियोपैट में भी शायद होता है, अनि होम पैट था दो निए, आईरवेडिक तो बनता ही है, और अलो पैट भी, तो मैं इसकी जो सबजी बना रही हूं, यह हाविस्टिंग तो मैंने किया ही, बहुत फ् पीते की सबजी सभी लोग खाएंगे, आप देखो ये बनाया है मैंने, अब मैं आपको सिंपल तड़का है, जैसे आप लौकी में तड़का देते हैं, ये देखो दोनों सर्सों का, ये जो ब्लैक है, ये और ये, और मैंने रेड ये वाली सुकी मेर्च है, सुकी मीर्चो ये और दो, तीन, तीन मैंने ड्राई रेड चिली लिया, और आपको शुगर दिख रहा होगा, शुगर, शुगर डाला हुआ है, ये देखो, शुगर है इसमें, ये शुगर है, ये शुगर डाला है इसमें, अब बिल्कुल मीठे कद्दू की तरह सबजी की बनेगी, आप इस मीठी से तराईज जरूर करें, एक तो अलग टेस्ट हो जाएगा और बहुत ही टेस्टी लगता है, और हल्दी भी, और सिर्फ इसमें, रेड चिली पाफूर और हाफ टीस्पून मैंने टर्मर्रीक पाफूर हल्दी पाफूर डाला है, फोड़ा ही डाला है, लाइट बनान हैं और मैंने सॉल्ट डाला है, यह देखो। पहले ही डाल लिया है, तो सभी मैंने तड़का आप को फिर से बता देती हूँ, इस्में देखो, यह देखो लेला है, यह देखो आप देख रहे होगे, दोनु है Billo & Black, दोनों सरसो मस्टर्ड सीट्स के तड़का दिया मैंने और दो ती रेट ड्राइचिली ले लिया और सुगर सॉल्ट मैंने डाला है बिल्कुल कद्दू के सबजी की तरह और हाफ स्पून टर्मरिक पाउडर डाला है ये देखो ये टर्मरिक है जो इसे डाला है टर्मरिक पाउडर डाला ह जादा नहीं तेज नहीं करना है और इसमें थोड़ा सा वाटर निकल रहा है क्योंकि यह फ्रेश है इसलिए और मैंने इसको इसका एक टिप जरूर देंगी मैं कि इसके सैप के बारे में और भी कोई चीज बता है और दूसरा यह अब यह सॉफ्ट पहले इसको सॉफ्ट कर ल कि हम तो तो पहले ही डालतें उसे जल्दी सोफ्ट हो जाता है सबजी है ए मतलब लो चाही कभी भी अप कद्व रहे इस पहले है जल्दी सॉफ्ट अक सबढ़ से स्गर रह ज्दा टो-वनस इस अन्वे .... अब मैं चना बॉयल कर रही हूं यह देखो ब्लैक ब्लैक चने इसको फ्राइ करके बनाएंगे क्योंकि राइस के साथ किसे को नहीं खाना है तो मैं बनाऊंगे डिफरेंट साथ कुछ स्नैक्स तो यह देखो आपका वह जींगा वाला मसाला जो मैं उस वक्षको खोल नहीं प इसको जलाने से पूरी सब्जी कडवी हो जाती है और बस इतना ही डाले इसका फायदा बहुत होता है इसके बहुत सारे नियूट्रियंस होते हैं लेकिर इसको जला दो तो कडवा हो जाता है बच्चे फिर नहीं का दे और मसाला भी बहुत तेज हो जाता है इसलिए 3-4 प्लांट्स में डालूंगी इसको ब्लैक चने के वाटर को वाच किया है अपने अच्छे तरीके से अब हम इसको बॉयल भी करेंगे देर तक 25 मिनट्स तक बॉयल करना है इस पे भी मैंने सॉल्ट टाल दिया है चिंगा मसाल डाला है आप देख सकते हैं और मैंने इलाइची भ क्लाउस डाले हैं 2-3 यहां पर कांगे वह सारे गायब कांगे अच्छा मैंने ऐसे कर दिया था ना तो नीचे से ले गए तो क्लाउस मैंने तीन डाले हैं बहुत ज्यादा स्टॉंग भी ना हो और इसको फ्राइब करके बनाऊंगी मैं तो यह है अब इसको बॉयल करने जा करें और ये वपीदे की सब्टी जो है बहुत ही है और देखो इसका कलर और ऐसी कलर रहेगा ऐसा क्यों कि हमने हाल्दी जो है बहुत ही कम डाले है और म्यच्ची भी olmas कम डाला है यूदम साधा बनना है ताकि बच्चे भी इसको जरूर खाए और सब ही लोग खा सक Darthym 바घ कर कबी लोग कहते हैं कि कभी लाकRe उसको फ्रीज में रख देते हैं किसी भी सामान को तो उसकी वज़ा से गोबी जो होगी और गोबी होती है और यह जो देसी गोबी पीता कदू इस सपकते निये जल्दी फिर जल्दी से नह शॉफ्ट नहीं होते हैं इसलिए आप जब इसको तड़के डाल दें तो 1 teaspoon आप शुगर 1 teaspoon salt जरूंदे दाल सभी सब्जी में, इससे क्या होगा जल्दी से वो soft हो जाएगा, गोबी की बना रहे हैं तो उसमें चीनी ना डाले या हलकी सी चीनी चुटकी भर डाल दें, सॉफ्ट हो जाएगी गोभी जल्दी, और ये देखो, आप ये पपीते की कच्छे पर रहो, पपीता की सब्जी बनाई कच्छे पपीते की, आप भी ट्राई करें, मैल्दी भी है, टेस्टी भी है, बहुत अच्छी बनेगी, और कोई इतना टफ नहीं था कि मैं इसको बहुत ही एक्स्प्लेइन करके बनाऊं, पूरी वीडियो इस पर ही सिर्फ, अगर आप कहेंगे, तो मैं जरू बनाऊंगी, लेकिन वैसे जरूरत नहीं है, ये सिंपल ही, अच्छे से बनानी है, और मैंने सारा टड़का तड़का भी बता दिया, ये देखो, मस्टर्ड सीट्स ही, आपने देख लिया है, ये देखो, मस्टर्ड है न, दिख रहा होगा आपको, और मैंने कोई मेथी वेथी नहीं डाला, कई लोग मेथी भी डालते हैं, मैंने मेथी नहीं डाला, और मिर्च है, मस्टर्ड सीट्स को ल्स ऐसे तो के दोनों क कलर का मैं ने क्यूंकि दोनों अवेलबल ता नहीं आपके पास शुरीर के डाले ब्लैक वाला ही डाले और ये दो तीन मैने चिली ले लिय बस है लाल जा heap वन रहा है जो हेल्थ के लिए बहुत अच्छे होते हैं, बेनिफीचल होते हैं, हमें उनकी जानकारी ठीक से नहीं होती है, तो अच्छा है कि इसको पानी में बॉयल करने दे, उसकी अरोमा जो होता है, वो बहुत अच्छी से इसमें आ जाएगा, और आपके बच्चों को कड़वा भी अगर आप चाहें तो इसको बाहर बहु निकाल सकते हैं तो यह अगर को सब चाहें तो तो बहुत जाए है तो आप इसको बाहर निकाल सकते करने वापस इसको करें अब एक थोड़े दिन बाद आप इसको प्लांट में डाल सकतेहं फिर Buy पता इंपे ना कलाव्स वगरण ज़ो दूसरी बार भी यूज करें अख्डा एम इसको प्लांट में डाल दे इस से श्लक्स दूर रहते हैं तो आज में थे शेकर रहा था गुडबाई फ्रेंड्स फिर जल्दी ही मिलते हैं किसी नई टॉपिक के साथ किसी इंटरेस्टिंग न्यू टॉपिक के साथ गुडबाई अच्छे रहें बढ़िया रहें मेरे प्लांट देखो सही हैं लेकिन अभी फ्लावर्ड रिंग नहीं हो रही है इसमें